ग्वालियर में rpf थाना पुलिस की प्रताड़ना से तंग आकर बीते दिनों ऑटो चालक के द्वारा आत्महत्या करने के मामले में आम आदमी पार्टी ने मृतक ऑटो चालक के परिजनों व रिश्तेदारों को साथ लेकर SP office का घेराव कर जमकर नारेबाजी की। इस दौरान आम आदमी पार्टी के साथ आए मृतक के परिजन और नाराज लोगों ने एडिशनल एसपी को एक ज्ञापन दिया है, जिसमें rpf थाना पुलिस के खिलाफ कार्रवाई की मांग की गई है। पुलिस ने भी मृतक के परिजनों को जांच कर उचित कार्रवाई किए जाने का आश्वासन दिया है। दरअसल झांसी रोड थाना क्षेत्र के चंद्रवदनी नाका में रहने वाले ऑटो चालक कमल कुशवाहा ने बीते दिनों आत्महत्या कर ली थी। परिजनों का आरोप है कि कमल की rpf के द्वारा बेवजह मारपीट की गई थी, जिससे प्रताड़ित होकर उसने ये कदम उठाया था। ऐसे में अब कमल के परिजन, रिश्तेदार और आम आदमी पार्टी के लोग SP office पहुंचे, जहां उन्होंने घेराव कर जमकर नारेबाजी की। उन्होंने ज्ञापन के माध्यम से पुलिस से मांग की है कि 26 अगस्त 2024 को ऑटो चालक कमल कुशवाहा ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली थी, जिसकी वजह rpf थाना पुलिस थी। rpf थाना पुलिस के द्वारा उसे प्रताड़ित कर ऑटो वापस देने के बदले में 50,000 रुपए की मांग की गई थी और रुपए नहीं देने पर उसे झूठे केस में फंसा देने की धमकी दी गई थी, जिस वजह से वह परेशान चल रहा था और उसने ये आत्मघाती कदम उठाया।
हम लोगों ने ये बताया कि एसपी साहब से मिलने आ रहे हैं, तब उनको पता चला। तो आज सुबह सुबह झांसी रोड थाने के पुलिस आज नक्शा मौका बनाने गई है 5 दिन बाद। और दूसरा ये है कि rpf पुलिस को कोई भी क्षेत्राधिकार ये नहीं है कि रेलवे से बाहर जाके अन्य सिविलियंस एरिए में अन्य लोकल पुलिस madhya pradesh की जो झांसी रोड थाना है वहाँ से किसी को पकड़ के लाएं, भले वो आरोपी भी उनकी नज़र में हो तब भी उनको पकड़ने का अधिकार नहीं हो। सीधा सीधा ये अपहरण का भी मामला है।
क्या बातचीत हुई है एएसपी साहब ने क्या आश्वासन दिया?
आश्वासन उन्होंने दिया है कि डीएसपी साहब हिना खान जी को बुला रहे हैं और निश्चित रूप से हम कार्रवाई करवाएंगे, ऐसा उन्होंने आश्वासन दिया है।
अगर नहीं होता तो स्थिति में आप लोग।
नहीं होता तो आम आदमी पार्टी एक बड़ा आंदोलन करने जाएगी पीड़ित परिवार के साथ और उसमें अन्य संगठन अन्य दल भी शामिल होंगे और निश्चित रूप से हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। हमें कोर्ट जाना पड़ेगा, कोर्ट जाएंगे, लेकिन दोषी आरोपियों को हम सजा दिला के रहेंगे।
उसके संबंध में आज उसके मृतक के परिजनों द्वारा ज्ञापन दिया गया। उनके द्वारा कुछ तथ्य जांच के लिए बताए गए हैं कि उनको जो है पुलिस पड़ाव पुलिस ने और rpf पुलिस ने परेशान करा। तो इस संबंध में जांचकर्ता अधिकारी झांसी रोड पुलिस व सीएसपी झांसी रोड यूनिवर्सिटी दोनों को जांच के जो है बिंदु बता दिए हैं। उनको आवेदन अग्रेषित कर दिया गया और जांच कर जल्दी से जल्दी जो तथ्य सामने आएंगे उसके आधार पर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
कमल की मौत के बाद न्याय दिलाने के लिए उस समय चक्का जाम भी किया गया था और पुलिस अधिकारियों ने कार्रवाई करने की बात कही थी, लेकिन आज तक पुलिस ने कार्रवाई नहीं की। लिहाजा अब परिजनों के द्वारा एडिशनल एसपी निरंजन शर्मा को एक ज्ञापन सौंपकर ये मांग की गई है कि घटनाक्रम को लेकर rpf थाने पर लगे सीसीटीवी फुटेज रजिस्टर जब्त कर दोषी पुलिसकर्मियों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। इस पूरे मामले को लेकर एडिशनल एसपी ने मृतक के परिवार वालों को घटनाक्रम की जांच कर दोषियों के खिलाफ ठोस कार्रवाई की बात कही है।
ग्वालियर से TV9 के लिए धर्मेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।